हलो स्टुडेंट्स गुड मॉर्निंग कैसे आप सभी लोग हम लोग संग जो है हाइब आशन पर रहते हैं और हाइब आशन हम लोगोंने जो है अलग-अलग लॉन पेरों मुल्टिपल बॉंड कहां कहां लग सकते हैं देख लिया था उसके अंदर हम लोगोंने यह भी देख पहुंच सकते हैं पहुंच चुके थे सब्सक्राइब और इसके बाद में लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट ओरी जिसको हम लोग ग्लेस्पी और नाइहों थेवरी भी बोलते हैं ठीक है वेलें से लेक्ट्रोन पेर रिपल्शन थेओरी देखेंगे किस तरीके से रिपल्शन ह होता है इसलिए उसका वेलेंस अलेक्ट्रोन पेर रिपल्शन बोला गया है तो अब लोग देख लेते हैं एस्पी 3D2 और एसपी 3D3 के अंदर माल लीजी आपके पास में क्लाता है कि अबिशिक टैक का कोई मॉलिक्यल है कर अ कि एस्पी 3D20 कि ए्बिशुक्राय को मॉलिक्यीज थो श्किंबम्स 6 बांड़ क्यों सकते हैं और जीरो लुन । अ हो सकता है ऐसलिए इसमें um narcissist Nos а कbly ओš अक्योंकि जोमेट्री क्या थी ऑक्टाइडर तो अगर मालवी आपके पास में यह एपीश टैप का है एपीश टैप का है तो इसकी जोमेट्री आईगी ऑक्टाइडर शेप आज आएगा इसका ओक्टाइडर और उसको लोगों ने स्कॉर्ईर फथा एं अगर वहाँ पर यह एभी फाइफ का है कि अधिकुआ है और इस पर प्राइब यह जहाँ है लॉन पेर तो उसकी वज़ासे आप पर लोगों पयाने जो होंगे आप जाएंगे तो इसका नाम हो जाएगा इसको एक पिरामिड यहां पर खतम हो जाएगा क्योंकि एकसल पर या जाएगा यह आएगा अब फोर टाइप का और यह स्कुर्ण planer हो जाएगा बच्चों, square planer दोनों pyramid वहाँ पर क्या हो जाएगे, खतम हो जाएगे देखो किस type से अगर ab6 type का है तो a ये b b b b ये planer और दो यहाँ पर pyramid तो square हो गया है ये एक plan में और दो pyramid बन जाएगे तो square planer, इसको बोलेंगे square planer, अगर आपका ab5 type का है a b b b b एक b मैंने यहाँ पर और बना दिये, ये b5 हो गया और यहाँ पर एक क्या जाएगा loan पर राजएगे ठीक है, ab5 type, square pyramidal हो सकता आपके पास में दो loan पर राजएगे तो ये क्या हो जाएगा एक तरीके से, square planer हो जाएगा, और यहाँ पर क्या जाएगे, दो loan पर राजएगे ठीक है, दो क्या जाएगे, यहाँ पर loan पर राजएगे, तो octahedral square pyramidal और square planer, ये तीन तरीकी geometry यहाँ पर possible है ठीक है, ab6 type में ab6 भी बनेगा, ab5 भी बनेगा और ab4 भी बनेगा, sp3 d2 sp3 d3, देखो हम लोगों ने देखा था कि माल लीजएए यहाँ पर आपके पास में ab7 type का कोई molecule है और 7 bond pair है plus 0 loan pair और मैंने आपको बोला था यहाँ पर कि अगर sp3 d3 के अंदर 1 loan pair होगा तो वो equatorial position पर आगा, अगर 2 loan pair पर आगे है तो वो एक्सल पोजिशन पर जाएगा तो अगर एक यहाँ पर एक भी नहीं है तो यह तो क्या हो जाएगा pentagonal by pyramidal pentagonal by pyramidal अगर यहाँ पर यह ab6 बना एक loan pair आया तो मतलब 6 bond pair plus 1 loan pair तो इस geometry का जो नाम होगा आपके पास में shape जो निकल के आएगा उसमें एक loan pair कहां पर आ जाएगा एक loan pair आ जाएगा equatorial position पर तो वो एक तरीके साब को square बना के देगा square by pyramidal square by pyramidal square by pyramidal किसके अंदर sp3 d3 के अंदर जब 6 bond pair के साथ में एक loan pair आ जाएगा और जगर दो loan pair आ जाएगे तो दोनों loan pair आ जाएगे axle position पर ठीक है और इसको हम लोग बोलेंगे pentagonal planner ठीक है कैसे देखो a b 7 a b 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 इस तरीके से यह रा मारे पास में pentagonal by pyramidal अगर एक loan pair है तो कहाँ जाएगा square pyramidal बनेगा एक loan pair कहाँ जाएगा यह loan pair यह loan pair आएगा equatorial position पर कल पड़ा दिया था में नहीं चीज है ना और यह दोनों loan pair किसमें जाएगे यह axle position पर जाएगे अगर एक loan pair हो गया SP3D SP3D2 तो हो गया ना SP3D3 यह बेटा है SP3D3 SP3D3 के अंदर अगर एक loan pair आया तो वह equitable position पर और दो loan pair आया तो एक्सेल position पर आया तो एक्सेल position पर देखो किस तरीके सरह एगा A B B B B B B B B और यहा पर एक loan pair ठीक है तो यह देखो यह प्लेनर नी बन रहा है स्क्वाइर प्लेनर तो स्क्वाइर बाय प्रामिडल और अगर यह AB5 टाइब का मोलिकुल बना रहा है SP3D3 के अंदर तो दोनों loan pair जो हैं वह जाएंगे आपके एक्सेल पोजिशन पर यहां पर loan pair और यहां पर भी loan pair को कभी भी शेप में काउट नहीं करते पहले बता चुका हूं तो यहां पर यह क्या बनगे एक तरीके से प्लेनर में पेंटागोनल तो इसको बोलेंगे हम लोग लोगोने जोमेटर में शेप देखी है तो आपको बना के देखनी है और इससी के अकोडिंग आपके निकलकर आएंगे और अलग-अलग मोलेकुल में जोमेटरी अलग-अलग हो सकती है लेकिन हाइब अलग-अलग हो सकता है जिसे स्क्वाइर बाइप्रामिडल वह सब्सक्राइब बन रहा है यहां पर इसक्वाइब बन रहा है जब लॉन पर जीरो हो सब्सक्राइब निकाल दो अगर लोन पर है तो आपको जाना कि वहां पर जो शेयर पर किस टाइब की हो सकती है ठीक है तो यह था हमारा हाइब अब इसके अंदर हमारी एक ही चीज़ बचिए है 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 इसके बाद हम लोग देखते हैं अगली अगला कंसेप्ट वी एस इपी आर ठीओरी जिसको हम लोग ग्लेसपी एंड नाय होम ठीओरी भी बोलते हैं यह क्या बोलता है तीन इसके पॉस्चिलेट से क्या क्या बोलते हैं देखो फिर्स पॉस्चिलेट इस जाफिछरोब से अंड तय्ट्वर ग्रह विचलेटर अल्बोलते हैं लोग अपरिंभ्णेटर ट्रों अंड व्यृ radi신 व्यू रिपर आर्प्रण्छ रिच्छ एंडon यूर्बाटर Dul ॉस्चिलेंग प्य एंडी एंड़्र अंड़क्रण्ण्ट्रिंए then the geometry of the molecule then the geometry of the molecule of the compound sorry the geometry of the compound will be symmetrical will be symmetrical and according according to according to sidwick scientist and powell the geometry of regular geometries are linear linear horizontally जोमेट्री हम लोगों ने देखी थी टेट्राहेटर ठीक है बीएफ थ्री की हम लोगों ने देखी थी ट्राइगनल प्लेनर और सी और टो की हम लोगों ने देखी है यह सारी रेगुलर जोमेट्री हैं सिमेट्रिकल है क्योंकि इन सब में सिर्फ बॉन्ड पेर के लेक्ट्रोंस हैं अगर आपने इनकी शेप बनाई मैंने बना के दिखाई आपको इन सब की आप शेप बनाई है हाइब डाशन इसका सब की जोमेट्री नहीं यह सिर्फ बॉन्ड पेर के लेक्ट्रों और ऐसा होता है तो फिर जापकी जोमेट्री मनेगी वह सिमेट्रिकल बनेगी अ और सेहां आगे चलें आगे हैं और सेखंड पॉइंट है यहां पर एक भी लॉन पर इलेक्ट्रो्ण नी अब आप मंलोग क्या लेंगे दूसरा पॉस्टुलेट जिसमें बोन्ड पेयर एस वेलेज लॉन पर एक रॉक्त राजांए क्या जा। बॉन्ड पेर इलेक्ट्रोन एस लोन पेर के इलेक्ट्रोन आ जाएं देखो क्या सेकेंड पॉइंट है सेकेंड पॉस्टिलेट आओ वीस्टी पी आर थियोरी का इस इस सेंट्रल एटम ऑफ और मॉलिक्यूल या कंपाउंड हैस बॉन्ड पेर as well as long pair electron then geometry of the molecule will be unsymmetrical will be unsymmetrical even even for same hybridization चाहे इस hybridization सेम हो तब भी अगर लोन पेर आ गया तो geometry वहाँ पर change हो जाएगी शेप वहाँ पर change हो जाएगा जो है वहाँ पर unsymmetrical geometry आ जाएगी unsymmetrical geometry आ जाएगी इसी के अंदर एक सब्वेंट if if side atom of a central atom of a central atom of a central atom of same molecule if side atom of a central atom of same molecule is change then geometry also unsymmetrical due to due to unsymmetrical due to geometry नहीं change then then bond angle bond angle will also change will also change due to unequal force of attraction sorry force of repulsion due to unequal force of repulsion between the atoms ठीक है दोनों का मतलब क्या है कोई molecule के अंदर central atom है और से मानलों मैंने एक्जांपल लिया एक्जांपल में इसका ले रहाँ फर्स्ट वाले का ठीक है मैंने लिया CH4 मैंने लिया NS3 और मैंने लिया ह्टो इन तीनों का हाइबिडाइशन जो है बच्चों यह है SP3 इन तीनों का हाइबिडाइशन है SP3 चेक कर चुके हम लोग देख चुके है ना तो ãydriven CH4 लिया अगर लोग पर इंक्रीस होते जा रहे हैं तो यहां पर जोमेट्री है वह अंस्यमेट्रिकल होती जाएगी यहां पर जोमेट्री और टेट्राइडल होगी यहां पर जोमेट्री आपकी वह पिरामिडल होगी पढ़ चुके हैं हम लोग ठीक है और यहां पर जोमेट्री होगी वह बैंट या फिर वी शेप में ठीक है तो य यह फर्स्ट पॉइंट यह प्रूफ करता है कि अगर सेंटल एकम के पास बोल्ड पेर के साथ साथ में लोन पेर के लेक्ट्रोन भी आ जाते हैं तो वहां पर जो मेट्री वह अंस्यमेट्रिकल हो जाएगी सेम हाइब आइशन के लिए भी सेम हाइब आइशन ठीक है दूसरे क एग्जांपल देखो एग्जांपल नमबर टू इफ साइड एटम आपसेंडल एटम आपसें मोलेकुल इस चेंज देन बोर्ड एंगल विल अल्सो चेंज द्यू टू अनेक्वल फोर्स अफ एट्रेक्शन तो यहां पर जैसे की अगर मैं बात करूं yeah 122-0 ओ और और ओ दो अ गुल इस तरी के से इस तो यहां पर जो बॉंड एंगल है किश्का जादा होगा क्योंकि इसके अंदर यहां पर एक्टो नेट्र ही जादा होगी और तो बात की बात है आपको बताऊंगा तो यहां पर सेंट्रल एटम सेम है लेकिन यहां पर जो साइड एटम है वह अगर चेंज हो रहे हैं तो बोन एंगल भी क्या होगा होगा पर रहेगा कि वह यह रहाँ कि लोन परолов पर इसन अक शबसे ज्यादा होता है छैंट लॉन पर बोन पर रिपल्शन होता है और सबसे कम होता हुद अबोन फ्रीपर जोहें रिपल्शन की ओर और सेकंड् पॉइंट अगर आपके पास में नम्मच मेर लोन पर इंक्रीज हो रहे हैं नंबर ओफ लॉन पेर जो है रिपल्शन इंक्रीज हो रहा है तो बॉन एंगल जो है वो इंवर्सली प्रोपोर्श्चनल टू है किसके नंबर ओफ लॉन पेर रिपल्शन ठीक है यह जो है इन में रिलेशन है कि जैसे यह से नंबर ओफ रिपल्शन बढ़ता जाएगा लॉन पेर बढ़ता जाएंगे वैसे बॉन एंगल डिक्रीज होता जाएगा कंडिशन है वाप पर सेंटर एटम सेम और चीए साइड एटम डिफरेंट होना जाएगा थर्ड पॉइंट यह है कि अगर आपके पास में एक जैसा हाइविड आइशन है हाइविड आइशन सेम है और उनके अंदर अगर लॉन पेर एक लॉन पेर भी इंक्रीज हो रहा है तो बॉन एंगल जो है 2.5 से लगबग एप्रोक्सिमेट 2.5 से क्या हो जाएगा डिक्रीज हो जाएगा बाइ इंक्रीजिंग थर्ड पॉइंट है बाइ इंक्रीजिंग लॉन लॉन पेर स य झो डिक्रीजिंग इंक्रीज इंक्रेसिंग लॉन लंपर इंक्रीज डिक्रीजिए अनम् चायर लॉन पेर ल gefिर्डे उन चुब्ड D狗 है और लॉन बाटल कि क्या है बॉन बीड करेख़ बाइट प्ञ offense ir तो पॉइंट फाइफ डिग्री जैसे एक्जाम्पल है थी एच फोर एन एच थी एच टो अभी देखा हम लोगों हाइब सेमें का साइड एटम जो हैं वह भी सेम है लेकिन लॉन पर बढ़ रहे हैं इसके एक लॉन पर इसमें सब्सक्राइब जैसे लॉन पर बढ़ते जाए जैसे जैसे इसकँ ढेता है तो इस तरीके से होते जाएंगे के लिए और आप कोई भी ग्रूप लो और उसके यहां पर भी बोंड एंगल क्या होते हैं डिक्रिस होते हैं लेकिन वहां पर एक रूल लगता है वहां पर एक रूल लगेगा इसको लोग बोलेंगे ड्रेगोज रूल है ना यह सब हम लोग पढ़ेंगे लेगिन बहुत इंपोर्टनेट है यह सी फाउंडेशन पढ़ा ही है कि कि सेंटल इटम पे अगर सिर्फ बॉन्ट पर बॉन्ट पर और के लेक्ट्रोन है लौन पर नहीं है तो सिमिट्रिकल आप की जुमेटरी होगी सिड्विक अपॉवेल ने जैसे बोली थी बिल्कुल वैसे अगर लोन पर आ गये हैं अनसिमेट्रिकल हो जाएग इवन सेम हाईवीडाशन के लिए जैसे एक्जाम्पल लग होगी अलग लोग लोग यह तो वहाँ परखअग जैन्ज हो जाएंगा शेप तो चेंज हो सकताएं लेकिन जरूर्ड नगल जरूर चेंज वहाँ पर जोसाइड है उनकी एले लेक्ट्रफिες अलग अलग रहेती कुछ है थार एक वो रहेगा लोन गृको सब से चेधा होता है फिर लूट पर इंगल जितना अगर नंबर फोन्ड और यह थे रहे हाँ वार भी नवर इंगल झाल फो जाएगा यहाँ यह Revelation one lone pair of electron the bond angle will be decreased by approximate the prick is decreased by 2.5 degree to get 2.5 degree clear तो यह थी हमारी VACPR theory अगला जो topic है वो है हमारा बच्चों bond parameters क्या है bond parameters क्योंकि में बहुत सारे questions आते हैं इसके किसके बॉन्ड पेरामिटर्स के बॉन्ड पेरामिटर्स इन में तीन बॉन्ड पेरामिटर्स हम लोग देखेंगे पहला होगा बॉन्ड लेंथ दूसरा होगा बॉन्ड एंगल और तीसरा होगा हमारा बॉन्ड एनर्जी बॉन्ड लेंथ किस तरीके से डेसायड होती है कि सी बी मॉलेक्वी देसले बॉन्ड एनर्जी बॉन्ड से लिबॉन्ड एंगल है यह अ क्योंकि यहां पर हम लोगे यहां पर हमें यहां लोग ड्रेगो भी पढ़ेंगे यहां पर हम लोग band rule भी पढ़ेंगे ठीक है bond energy भी उतनी important है लेकिन यह हम लोग पहले भी पढ़ चुके है bond length और bond energy ठीक है प्रियोडिक टेवल में bond angle में यह दो rule हमें पढ़ने बहुत जरूरी है यहां से question आते है J और neat में जो है यहां से हर दो साल तीन साल में एक question आता ही है हो सकता regular भी हो जाए ठीक है बहुत important है क्योंकि अब तो online होते है जेए के paper तो किसी ना किसी slot में धरी जाता है एक question ड्रेगोज रूल और बेंट रूल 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 ठीक है बहुत important है bond parameters हम लोग जो next lecture रहेगा